दोस्तों आज मैं बहुत ही इजी सा एक DIY करके आप सबको दिखाऊंगी, और वो भी कबाड़ से जुगाड़। यानी कि ये जो बटल है ये बिसलरी की छोटे वाला बटल जिसका प्राइस है 7 रुपीज़, तो इसको हम फेंक देते हैं। तो आज के बाद से इस तरह की छोटे बोतल आप कभी भी नहीं फेंकेंगे अगर आप इस तरह की DIY बनाते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करती हूँ। हाय फ्रेंड्स, मैं हूँ चैताली, आप सबको मेरे चैनल पे स्वागत है। तो दोस्तों इसके लिए मुझे इन सब चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, तो चलिए एक एक करके दिखाती हूँ। ये है प्लास्टिक की बटल, और चाहिए मुझे एक्रेलिक कलर्स, और चाहिए एक सीज़र, और चाहिए काले धागे। अगर ये धागा ना हो तो ऊल भी ले सकते हैं। और मैंने ली है कुछ प्लांट्स, क्योंकि ये है एक प्लांटर, तो प्लांट्स तो होना ज़रूरी है। यहाँ पर ली है मैंने इंडोर की मनी प्लांट और ली है टर्टल वाइन। तो प्लांट्स है इसीलिए सॉइल भी चाहिए, तो मैंने ली है। और मैंने ली है garden सॉइल, जो मेरे garden से ही मैंने लेकर आई है। तो अब मैं इस बटल की जो इस साइड की भाग है इसको पूरे काट लूँगी, और वो भी एक सीज़र के सहारे। आप गरम छुरी भी इसमें यूज़ कर सकते हैं, उससे भी बहुत ही जल्दी आपकी ये बटल कट हो जाएगी। तो मैं सीज़र के सहारे कर रही हूँ। तो ये देखिए मैंने बटल को काट कर ली है इस तरह से। और अब मैं पीछे का ये जो स्टिकर है इसको हटा दूँगी, क्योंकि मुझे कलर करना है। और इसकी बटल की जो ढक्कन है उसको मैं इस तरह से सीज़र के सहारे होल कर रही हूँ, क्योंकि मुझे हैंग करना है ये प्लांटर। तो प्लांटर है, प्लांट लगाऊंगी तो नीचे तो होल होना चाहिए, क्योंकि एक्स्ट्रा पानी नीचे से निकलना है, तो इसलिए मैंने 2 होल कर ली है बटल के नीचे से। अब मैं ढक्कन को खोलकर ये जो काले धागे हैं इसको इस तरह की नाप देकर काट कर मैं एक नॉट लगा लूँगी। और उसके बाद मैं इसकी जो ऊपर का हिस्सा है इस तरह से बटल के इस तरह से निकाल लूँगी, तो ये हैंग करने के लिए तैयार हो गए हैं।
तो ये
देखिए ये बोतल कितना सुंदर हैंग भी हो गए हैं। तो अब चलिए इस बोतल को थोड़ा सा कलर कर लेते हैं। तो मैं 2 hanging planter बनाऊंगी, इसलिए मैंने 2 बोतल ली है। अब मैं इसको कलर कर लूँगी। कलर करने से ये जो प्लांटर है इसकी लुक चेंज हो जाएगी। तो मैं इस तरह से कलर कर ले रही हूँ और दोनों को मैंने कलर कर ली है। देखिए कितनी ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो इसको और भी ब्यूटीफुल बनाने के लिए मैं मेरे पास जो दूसरे कलर है उसको भी थोड़ा ऐड करूँगी। येलो कलर करने के बाद मैं आधा घंटा इसको छोड़ दी थी और ये पूरे सूख गए हैं। अब मैं इसके ऊपर मेरे जो दूसरे कलर है एक्रेलिक वो मैं कर रही हूँ और देखिए येलो के ऊपर ये ग्रीन कलर कितनी ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो मैं एक एक करके डिफरेंस कलर दूंगी। अगर आपके पास ना है तो आप दो कलर से भी कर सकते हैं, जो बहुत ही देखने में ब्यूटीफुल लगेगी। और ये जो पिंक वाले प्लांटर है इनमें मैं ग्रीन दे रही हूँ। पिंक के ऊपर ये ग्रीन कलर भी अच्छे लग रहे हैं, मुझे तो लग रहे हैं। तो आप सबको कैसे लग रही है प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। अब मैं एक दाग छोड़ के येलो कलर कर दूँगी। तो देखिए ग्रीन, पिंक, उसके बाद येलो, तो कितनी अच्छी लग रही है। आपके पास जो भी कलर है आप वो दे सकते हैं, तो ये खुद की मर्ज़ी है। अगर आप नहीं चाहते हैं तो नहीं भी दे सकते हैं, लेकिन प्लांटर ये बन गए हैं। आप इस समय भी प्लांट्स लगा सकते हैं, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन खूबसूरती को बढ़ाने के लिए मैंने इतने सब कलर्स को ऐड की है। तो दोस्तों ये देखिए छोटे छोटे प्लांटर कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं कलर्स करने के बाद। तो अब चलिए ये तो प्लांटर बन गए हैं। अब प्लांटर है तो प्लांट्स तो ज़रूर चाहिए, तो अब इनमें प्लांट ऐड करने की कमी है, तो चलिए अब वो भी कर लेते हैं। तो इसमें अब मैं मेरे जो garden सॉइल है वो डाल दूँगी। दोनों बटल में ही ये डालना है। तो ये देखिए मिट्टी को मैंने डाल दी है। अब बारी है प्लांट लगाने की। तो एक में मैं मनी प्लांट लगाऊंगी और एक में टर्टल वाइन। तो चलिए अब इसको पानी से पहले गीला कर देते हैं, क्योंकि ये बहुत ही छोटे प्लांटर है और पानी अगर गीला होगी तो कोई भी कटिंग अच्छे से लग जाएगी। और दोस्तों प्लांटर तो छोटे हैं, इसीलिए आप स्पेयर के सहारे अगर पानी देते हैं तो प्लांट में अच्छी तरह से पानी भी जाएगी और प्लांट भी अच्छी रहेगी। इसलिए मैंने स्पेयर के सहारे इस छोटे पॉट में पानी दी है। तो एक में मैं अभी थोड़ा होल कर लूँगी एक स्टिक के सहारे। तो इसमें मैं मेरे पास जो garden से लाए हुए मनी प्लांट की कटिंग है वो लगा दूँगी। इस तरह से होल में घुसा कर मिट्टी को थोड़ा प्रेस कर देना है, तो ही ये लग गया है।
दूसरे पॉट में भी इसी तरह से होल करके प्लांट को लगाने हैं। अगर आपके पास ये प्लांट नहीं है तो आप दूसरे प्लांट भी लगा सकते हैं, जैसे कि वंडरिंग ज्यू, पर्पल हार्ट, छोटे छोटे से जो फर्न होते हैं उसको भी लगा सकते हैं। जो भी छोटे छोटे प्लांट है जिनको ज़्यादा जगह की ज़रूरत नहीं होती है और रूट्स भी मिट्टी के ज़्यादा अंदर नहीं जाते हैं, उस तरह की छोटे छोटे प्लांट इस तरह की प्लांटर में लगा सकते हैं। तो मैंने यहाँ पर लगा दी है ये जो कटिंग थे वो सभी प्लांट्स को। और प्लांट लगाने के बाद पानी देना ज़रूरी है। पहले भी मैंने पानी दी है, अब प्लांट लगाने के बाद भी थोड़ा सा पानी मैं दे दूँगी, क्योंकि प्लांट को सेट करना है मिट्टी के साथ, तो दोनों में ही दे दूँगी। टनटना। तो दोस्तों ये देखिए छोटा सा प्लास्टिक का बोतल कितने अच्छे प्लांटर बन गए हैं। तो आप सबको कैसी लग रही है दोस्तों, प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके बताइएगा। और मैं चाहती हूँ कि आप लोग भी इस तरह से कबाड़ से जुगाड़ ज़रूर कीजिए। आप अगर चाहते हैं तो दूसरी टाइप की जो पानी के बोतल होते हैं उससे भी ये प्लांटर बना सकते हैं, वो भी देखने में बहुत ही ब्यूटीफुल लगेगी। और इस तरह से हैंग कर दीजिएगा तो hanging planter बन जाएंगे। तो कितनी अच्छी लग रही है देखिए। तो आप इस तरह से प्लांटर बनाकर आपके garden में रख सकते हैं, garden की जो वॉल है वहाँ पर रख सकते हैं, बालकनी garden में रख सकते हैं, इंडोर में रख सकते हैं, विंडो में हैंग करके रख सकते हैं। जहाँ पर भी रखेंगे इस तरह की प्लांटर उस जगह को ये खूबसूरत बना देगी। तो मैं तो इसे मेरे जो सीढ़ी के सामने जगह है वहाँ पर हैंग करूँगी, क्योंकि ये जगह मुझे बहुत ही पसंद है हैंग करने के लिए कोई भी प्लांटर्स। तो ये देखिए मैंने यहाँ पर हैंग कर दी है और कितने ब्यूटीफुल लग रहे हैं। तो <laughs> जब हवा आती है इस तरह से घूमते हैं ये प्लांटर। तो आप लोग भी इस तरह से प्लांटर ज़रूर बनाइए। तो आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आते हैं तो प्लीज़ मुझे एक लाइक और कमेंट्स कीजिएगा। और जो लोग पहली बार मेरे चैनल पे आ रहे हैं वो लोग प्लीज़ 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 मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और सब्सक्राइब बटन के नीचे जो बेल आइकन है उसे भी दबा दीजिएगा, क्योंकि वो दबा देने से मेरे जितने भी वीडियोज़ आगे आने वाले हैं वो आपके पास सबसे पहले पहुँच जाएगी। तो दोस्तों आप लोग भी मेरी तरह हैप्पी हैप्पी होकर गार्डनिंग कीजिए। फिर मिलेंगे न्यू किसी टॉपिक के साथ न्यू किसी वीडियो में। तब तक के लिए चलते हैं, tata bye bye, happy gardening दोस्तों।